अगर आपके सर में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है और इस सर दर्द को लेके आप काफ़ी सारी गोलियां भी खाते रहते हैं, मतलब कि आपका सर दर्द हुआ, आपने गोली खाई, ठीक हो गया, दो तीन दिन बाद फिर से आपके सर में दर्द शुरू हो जाता है, फिर आप गोली खाते हैं और सर में दर्द चला जाता है। तो ये सिलसिला जो है आपके सर दर्द का हमेशा चलता ही रहता है। आपने अपने sar dard को लेके आपने काफ़ी सारे डॉक्टरों को भी दिखाया, जैसे कि जनरल डॉक्टरों को भी दिखाया, उन्होंने सीटी स्कैन और एमआरआई भी करवाया, फिर उसमें जब कुछ भी नहीं निकला, मतलब आपका सीटी स्कैन और एमआरआई में कोई भी आपकी प्रॉब्लम नहीं आई, उन्होंने आँखों वाले डॉक्टर को रिकमेंड कर दिया, आपकी आंखें भी ठीक आई। अब उन्होंने आपको न्यूरोलॉजिस्ट को रिकमेंड कर दिया, तो न्यूरोलॉजिस्ट ने भी आपको कहा कि आपकी सारी रिपोर्ट्स ठीक है, लेकिन फिर भी आपका सर में दर्द नहीं गया और आपको दवाई खानी पड़ती है, sar dard की गोली खानी पड़ती है। मैं Dr. Abhishek Goyal आपको एक छोटा सा नुस्खा बताऊंगा, homeremedy बताऊंगा, जिसको कि अगर आप फॉलो कर लेते हो तो आपका जो सर में दर्द है वह ठीक हो जाएगा और ठीक होने के बाद वह कभी वापसी भी नहीं आएगा। ये छोटा सा जो घरेलू नुस्खा है, मैंने अपने काफ़ी सारे पेशेंट्स को बताया और उन्हें तुरंत, मतलब दो से तीन दिन में ही आराम आ गया और वह sar dard हमेशा के लिए चला गया। तो वो कौन सा छोटा तरीका है या घरेलू नुस्खा है, homeremedy है, जिसको कि आप फॉलो करके अपना sar dard बिल्कुल ठीक कर सकते हैं, वह मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। जो लोग इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं या इस चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो नीचे जो सब्सक्राइब का बटन दिया हुआ है उसे जल्दी से प्रेस कर ले, ताकि मेरी आने वाली जो वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप मेरे साथ जुड़े रहें। तो homeremedy है क्या? जो लोग रात को सोते वक्त अपने सर के नीचे मोटा तकिया लेके सोते हैं, देखिए मैंने बहुत से लोगों को देखा है अपने सर, वो उनको पसंद है कि तकिया जो हो वो बहुत ज़्यादा मोटा हो, तो जो लोग अपने सर के नीचे मोटा तकिया लेके सोते हैं, बस वही आपने बदल लेना है। मोटा तकिया बिल्कुल भी एडवाइजेबल नहीं है। जिन लोगों के सर में दर्द होता है उन्हें मोटा तकिया बिल्कुल भी नहीं लेके सोना चाहिए। उसके बदले में बिल्कुल पतला तकिया, जिस तरह का मैं आपको फ़ोटो में दिखा रहा हूँ, बिल्कुल पतला तकिया वो आपको रख के सर के नीचे सोना है, जिस वजह से आपको नींद बहुत अच्छी आएगी और आपका जो sar dard है तीन से चार दिन में बिल्कुल चला जाएगा और आगे बिल्कुल भी लाइफ टाइम आपको सर में दर्द नहीं होगा। ये जो तकिए का जो homeremedy, ये नुस्खा है, मैंने अपने कई सारे पेशेंट्स को बताया जिनको बहुत समय से सर में दर्द रहता था और सिर्फ तकिया चेंज करने से, मतलब कि मोटा तकिया बिल्कुल भी नहीं लेना, पतला तकिया लेना है, जिस तरह का आपको फोटो में दिखाया गया, उससे आपका जो sar dard है बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अब जो जो लोग इस homeremedy को करेंगे और आ, मतलब मोटे तकिए की जगह पतला तकिया लेके सोते हैं, उनको आराम आ जाता है, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको फ़ायदा हुआ या नहीं। धन्यवाद।